नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar Vidhan Parishad की चुनाव की डुगडुगी जो है वो बच चुकी है। कुल पाँच सीटों पर चुनाव होने हैं और चुनाव जो है होंगे और एनडीए और महागठबंधन की तरफ से उम्मीदवारों का बाजाबता ऐलान भी कर दिया गया है और अब Mukesh Sahani की पार्टी की तरफ से भी ऐलान किया गया है कि कौन उनके उम्मीदवार होंगे bihar विधान परिषद चुनाव में। दरअसल आपको जानकारी दे दें कि Mukesh Sahani की पार्टी यानी कि विकासशील इंसान पार्टी ने एक सीट पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं और ये सीट है सारण, यानी कि सारण सीट पर जो Mukesh Sahani की पार्टी है उनके उम्मीदवार भी चुनावी रन में होंगे। और जो जानकारी हमारे पास अभी मिल रही है उसके हिसाब से Mukesh Sahani ने उम्मीदवार बनाया है इस बार सारण सीट से समरेंद्र बहादुर सिंह को प्रत्याशी बनाया है Mukesh Sahani ने और सारण सीट से चुनावी रन में हाथ आजमाएगी bihar विधान परिषद के Mukesh Sahani की पार्टी विकासशील इंसान पार्टी। इसकी जानकारी जो है वो पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति ने दिया है और विकासशील इंसान पार्टी ने bihar विधान परिषद स्नातक कोटे की सारण सीट से समरेंद्र बहादुर सिंह को टिकट दिया है और आज समरेंद्र बहादुर सिंह को टिकट दिया है। और Mukesh Sahani ने अपने उम्मीदवार के जीत के दावा करते हुए कहा है कि इस सीट पर वीआईपी मजबूत है और ये सीट जो है वो वीआईपी के खाते में ही जाएगी। आपको बता दें कि bihar विधान परिषद की चार अन्य सीटें सदस्यों का कार्यकाल पूरा होने की वजह से मई में खाली जो है वो हो गई हैं और उसके बाद अब जो चुनाव हैं इकतीस मार्च को होंगे और चुनावी नतीजे जो हैं वो पाँच अप्रैल को होंगे। और आज ही बीजेपी की तरफ से हो चाहे महागठबंधन की तरफ से हो, अपने अपने उम्मीदवारों का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। बता दें कि जिन चार सीटों पर द्विवार्षिक चुनाव कराए जा रहे हैं उनका कार्यकाल मई में समाप्त हो रहा है। इनमें से तीन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के पास है, जबकि एक भाजपा के खाते में। ऐसे में इन सीटों पर एक तरह से कह सकते हैं कि अब ऐलान कर दिया गया है कौन जो है उम्मीदवार होंगे। और bihar विधान परिषद चुनाव के लिए तेरह मार्च तक उम्मीदवारी का पर्चा जो है वो भरा जाएगा। सोलह मार्च तक नाम वापसी का आखिरी तारीख जो है वो होगी। वहीं इकतीस मार्च को वोटिंग होगी और चुनाव का रिजल्ट जो है वो पाँच अप्रैल को घोषित कर दिया जाएगा। bihar में उच्च सदन की कुल पचहत्तर सीटें हैं। इसके सदस्य विधानसभा, स्थानीय निकायों, शिक्षकों और स्नातकों के अलावा राज्य सरकार की सिफारिश पर राज्यपाल की ओर से मनोनीत किए जाते हैं। तो Mukesh Sahani की पार्टी यानी कि विकासशील इंसान पार्टी भी इस bihar विधान परिषद चुनाव में हाथ आजमाने जा रही है सारण सीट से।
जो है वो Mukesh Sahani की पार्टी चुनाव लड़ेगी। बहरहाल Mukesh Sahani की पार्टी न एनडीए का हिस्सा है फिलहाल, न महागठबंधन का हिस्सा है। हाँ, हाल ही में Mukesh Sahani की सुरक्षा में इजाफा कर दिया गया था। इसके बाद से ही सियासी गलियारों में ये चर्चा तेज है कि आने वाले वक्त में Mukesh Sahani जो हैं वो एनडीए का हिस्सा जो हैं वो हो सकते हैं। बहरहाल हो जो भी, लेकिन इस चुनाव में Mukesh Sahani जो की पार्टी जो है वो रन में उतरने जा रही है और ये देखना दिलचस्प होगा क्या उनकी पार्टी की तरफ से जो उम्मीदवार का ऐलान किया गया है वो जीत पाते हैं या नहीं जीत पाते हैं। अगर जीते तो एक बड़ी उपलब्धि Mukesh Sahani के लिए होगी। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.